Hello everyone, welcome back to my channel. आप लोगों के यहाँ पे एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे जानते ही हैं और काफ़ी स्टूडेंट के यहाँ पे क्वेरी भी है कि बीएड का यहाँ पे एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस क्या होने वाला है। तो आपके इस वीडियो में जो डाउट क्लियर होने वाला है, तो I hope आपके लिए बेनिफिट होगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आप में से काफ़ी स्टूडेंट का यहाँ पे डाउट है कि मैम एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस किस तरीके से रहने वाला है। तो जैसे कि मैं बता दूँ, लास्ट टू ईयर से यहाँ पे आपके एग्ज़ाम पैटर्न यहाँ पे काफ़ी चेंजेस हो रहे थे, because Covid के वजह से यहाँ पे आपका कुछ सिलेबस यानी किसी सब्जेक्ट में यहाँ पे कुछ टॉपिक यहाँ पे कम भी कर दिए गए थे और आप ये भी कह सकते हैं कि BEd 1st Year के एग्ज़ाम भी नहीं हुए थे। तो चलिए वन बाय वन डिस्कस कर लेती हूँ। तो सीसीएस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जो नॉर्मल एक आपका सिलेबस आता है वो था आपका जिस तरीके से है वो, बट जो लास्ट अपडेट हुआ था वो आप लोगों का यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो आपके 2019 से 21 वाले का पूरा का पूरा ऑनवर्ड दिया है। तो नॉर्मली आप देख सकते हैं कि इसके बाद से वेबसाइट पे कोई भी सिलेबस वहाँ पे अपडेट नहीं हुआ है। तो उसके हिसाब से फ़िलहाल के लिए आप लोग का एग्ज़ाम पैटर्न यही रह सकता है। बाकी अगर कोई भी चेंजेस आप लोग के यहाँ पे आने वाले होंगे तो वो आपको एग्ज़ाम से पहले ही बता देंगे, क्योंकि ये सीसीएस यूनिवर्सिटी है तो ऐसा नहीं है कि आप लोग को इन्फॉर्म नहीं किया जाएगा। पर बेसिकली वेबसाइट है तो ऑब्वियस सी बात है, हम लोग जो चीज़ आपकी ऑफिशियली होगी उसी की बात करेंगे। तो सीसीएस यूनिवर्सिटी के BEd 1st Year का अगर आप लोग यहाँ पे सिलेबस देखेंगे तो उसमें आप लोग का सिलेबस जो यहाँ पे दिया हुआ है वो हम लोग यहाँ पे शेयर करेंगे। जैसे कि पता है कि BEd 1st Year के आपके छः सब्जेक्ट होते हैं, जिसमें से चार आप लोगों का यहाँ पे मेन होता है, राइट। और बाकी के जो सेकेंड ईयर के होते हैं वो आपके यहाँ पे दे रखे हैं। फर्स्ट ईयर के जो भी पैडागॉजी सब्जेक्ट है वो हम लोग देखेंगे। मार्किंग स्कीम आप लोग यहाँ पे देखिएगा। मार्किंग स्कीम में जो आप लोग के चेंजेस आए थे तो फर्स्ट ईयर का जो होगा वो आपके हंड्रेड नंबर का आता है, राइट। यहाँ पे जो आपका दिया था मैक्सिमम नंबर, मैं भी बताऊंगी एग्जैक्टली कितने का पैटर्न क्या होने वाला है और ओवरऑल यहाँ पे जिस तरीके से आपको मैक्सिमम मार्क्स। तो फर्स्ट स्टूडेंट, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट को यहाँ पे जो टोटल मार्क्स होते हैं वो सिक्स हंड्रेड का ही आता है और सेकेंड ईयर का आप लोग का जो आएगा वो आएगा फोर्टीन हंड्रेड का। ग्रैंड टोटल है तो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का टोटल मिला के आप लोग के फोर्टीन हंड्रेड का ही बीएड कंप्लीट होता है। तो चलिए हम लोग एग्जाम पैटर्न देख लेते हैं। फर्स्ट ईयर वाले का वेटेज ऑफ मार्क्स, क्योंकि जो लास्ट आपका सिलेबस यहाँ पे अपडेट हुआ था उसके हिसाब से ही आप लोग देखिएगा। यहाँ पे कंटेम्प्रेरी का आपका मैक्सिमम एटी नंबर का होता है। इंटरनल यानी कि आपके प्रोजेक्ट फाइल से लेके जो भी होगा तो वो इंटरनल नंबर होते हैं, तो वो बीस नंबर का है जो आपके फाइल्स और आपके वाइवा को लेकर यहाँ पे सब्जेक्ट में इंक्लूड होगा। आपका एग्ज़ाम यहाँ पे ओवरऑल एक्सटर्नल में देख सकते हैं, इसमें एटी नंबर का ही है। तो फर्स्ट ईयर स्टूडेंट को इतना तो हिंट मिल गया होगा कि आपके जो भी सब्जेक्ट यहाँ पे एग्ज़ाम होंगे, चाहे आपके जोन सा भी पैडागॉजी सब्जेक्ट हो, तो वो सारे के सारे आप लोगों के एटी नंबर के ही पेपर आने वाले हैं, जिस हिसाब से आपका लास्ट यहाँ पे अपडेट है। कोई भी चेंजेस आएगा ऑन टाइम, मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं सीसीएस यूनिवर्सिटी के जो भी यहाँ पे मेन टीचर या प्रिंसिपल हैं, अगर मुझे उनके थ्रू कोई भी इंफॉर्मेशन मिलती है मैं ऑन टाइम आपको अपडेट कर दूँगी। पर फिलहाल आप लोग के यहाँ पे डाउट क्लियर कर दूँ तो आप लोग यही लेके चलिएगा फ़िलहाल।
राइट। उससे कोई मैटर नहीं करता है कि किस तरीके से होने वाला है, बस आप लोगों को इंपॉर्टेंट टॉपिक करना है। उसकी वीडियो मैंने डाली हुई है, लिंक सारी इंपॉर्टेंट लिंक डिस्क्रिप्शन एक बार चेकआउट कीजिए। फर्स्ट ईयर हो या सेकेंड ईयर हो, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने ऑलरेडी अपलोड किया, उससे ज़्यादा पढ़ने की नीड नहीं होगी, राइट। तो आप लोग ये वो चेकआउट कीजिए। लास्ट ईयर मैंने Marathon भी निकाली थी सेकेंड ईयर की। अगर फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट चाहते हैं कि प्रीवियस ईयर के वेरी शॉर्ट के भी क्वेश्चन विद आंसर लेके आएँ तो भी आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं पेपर से पहले कोशिश करूँगी। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि फर्स्ट ईयर के जितने भी एक्सटर्नल एग्जाम होंगे वो आपके 80 नंबर का ही आने वाला है। टाइम ड्यूरेशन बता दूँ तो फर्स्ट ईयर के दो साल से पेपर नहीं हुआ है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे तीन घंटे का ही पेपर कंडक्ट कराया जा रहा है। और इस साल भी पूरी की पूरी पॉसिबिलिटी है कि आपके तीन घंटे का ही एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, राइट। और आप में से काफ़ी स्टूडेंट को डाउट है कि सब्जेक्टिव होंगे ऑब्जेक्टिव, वो मैं आपको वीडियो में आखिरी तक बताऊंगी। BEd 2nd Year के स्टूडेंट की मार्किंग स्कीम जो कि आपके लास्ट बार अपडेट हुई थी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो भी था कि आप लोगों के कोई भी चेंजेस नहीं थे। लाइक आप लोगों के एग्ज़ाम यहाँ पे फोर्टी नंबर का ही था। इतने टाइम से जो भी BEd 2nd Year के एग्ज़ाम हो रहे थे उसमें एक चेंजेस ये था कि जो आपके असेसमेंट फॉर लर्निंग एक सब्जेक्ट है, ये आपका टोटल यहाँ पे फोर्टी का ना आके एटी का एग्ज़ाम आता था, जो कि पिछले दो साल से आपका जो सिलेबस रिड्यूस किया गया है उसमें भी आपके चालीस का ही कंडक्ट कराया जा रहा था, राइट। तो बेसिकली आप लोग देख सकते हैं कि असेसमेंट फॉर लर्निंग में भी आपका एटी नहीं फोर्टी का आया था, तो इस बार भी पूरी पॉसिबिलिटी है कि सारे पेपर आपके चालीस नंबर के ही कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे most important working education Gandhi ji नई तालीम है, जो कि दो साल पहले ही ये आपका एक नया सब्जेक्ट ऐड हुआ था। तो बेसिकली इस तरीके का ही होने वाला है। मेन जो है आप में से काफ़ी स्टूडेंट के जो डाउट है पैटर्न आप लोग यहाँ पे देखिए, आपकी क्वेश्चन किस तरीके से आने वाले हैं, कितने क्वेश्चन आएंगे, कितने आप लोगों को करने हैं, क्या-क्या चेंजेस है। तो ये अभी कोई भी क्लियरिटी नहीं करी गई है। नॉर्मली आप लोगों के जो आने वाले हैं और जिसकी पूरी पॉसिबिलिटी है, जिस हिसाब से आपके मार्किंग है, तो आपके असेसमेंट फॉर लर्निंग भी एटी है। तो आपको बता देती हूँ, लॉन्ग क्वेश्चन है, आप लोगों को तीन क्वेश्चन मिलेंगे, बीएड फर्स्ट और सेकेंड ईयर दोनों के हिसाब से बता रही हूँ। तीन क्वेश्चन लॉन्ग में आते हैं और उसमें इंटरनल चॉइस होती है, ठीक है। बाकी एग्ज़ाम से पहले अगर कोई भी चेंजेस इन लोगों ने करे और अपनी वेबसाइट पे बताएंगे ज़रूर, तो वो मैं आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन दे दूंगी। मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, ठीक है। तो आपके लॉन्ग क्वेश्चन तीन होते हैं इंटरनल चॉइस के साथ, तीनों ही क्वेश्चन आपको यहाँ पे करने होंगे। सिर्फ आपके नंबर पे डिपेंड करता है, अदरवाइज़ आपके नंबर यहाँ पे क्वेश्चन उतना ही रहने वाला है। बारह नंबर का होगा और यहाँ पे फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट का लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ पे एक सिक्सटीन नंबर का होता है। उसी तरीके से शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, आप लोगों के आठ क्वेश्चन दिए गए होते हैं, कोई भी चार क्वेश्चन करने होते हैं, एक क्वेश्चन आपका चार नंबर का होता है। और वेरी शॉर्ट जो होते हैं उसमें से कोई भी दस में से आप लोगों को आठ क्वेश्चन करने होते हैं। तो इस तरीके से आपका एग्जाम पैटर्न है, आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे अच्छे से कि दस में से कोई भी आठ करने होंगे। कोई कोई सब्जेक्ट BEd 1st Year के ऐसे हो जाते हैं कि उसमें नौ देते हैं और कोई भी आठ क्वेश्चन करने होते हैं, वो मैटर करता है। तो प्रीवियस ईयर के Question paper मैंने ऑलरेडी अपलोड करा है, नहीं तो आप मेरी वेबसाइट पे जा सकते हैं W W W dot Riddhi official zone dot in पे। वहाँ पे आप प्रीवियस ईयर के Question paper डाउनलोड करके चेकआउट कर सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे आपके एग्जाम आए थे। नहीं तो मैंने यहाँ पे स्टार्ट किया हुआ है, कुछ सब्जेक्ट के मैंने 5 ईयर के यहाँ पे Question paper अपलोड किए हैं, बाकी के मैं जल्द पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मैं अपलोड कर दूँगी। और अगर और भी इससे रिलेटेड कोई अनदर वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बता सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि BEd 1st Year और सेकेंड ईयर के मैं एग्जाम से पहले कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक अपलोड कर रही हूँ, वो एग्जाम में ज़रूर आएंगे, उसको बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं अपना टाइम बता देती हूँ, यहाँ पे डेली आप लोगों को एक सिक्स ओ क्लॉक और एक मॉर्निंग में आपको एक वीडियो देखने को मिलेगी, तो दोनों टाइम पे आप ऑन रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना कि पूरे दिन में कभी भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिल जाएगा। तो यहाँ पे बीएड फर्स्ट और सेकंड ईयर की बात कर दी गई है, तो यहाँ पे BEd 1st Year के एग्ज़ाम 80 नंबर के ही होते हैं, उनके में कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। अब यहाँ पे बात आएगी एग्ज़ाम से पहले कि क्वेश्चन कितने करने हैं, तो फिलहाल आपकी पूरी 90% चांस है कि आपके एग्ज़ाम पैटर्न में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। आपको पॉसिबिलिटी है 3 लॉन्ग करने होंगे, 4 शॉर्ट और उसके बाद 8 वेरी शॉर्ट ही करने होंगे। तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन उसी तरीके से कीजिएगा। सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट को काफ़ी यहाँ पे प्रॉब्लम होगी क्योंकि असेसमेंट फॉर लर्निंग जो कि एक सिंगल सब्जेक्ट इतने सालों से 80 नंबर का आ रहा है और यहाँ पे 40 नंबर का आया था, तो यहाँ पे असेसमेंट फॉर लर्निंग में ही 2019 से ही यहाँ पे सिलेबस रिड्यूस हुआ था, यानी कि इसमें से कुछ एक दो टॉपिक यहाँ पे रिड्यूस किए गए थे। लास्ट ईयर के एग्ज़ाम जो यहाँ पे कंडक्ट कराए गए थे उसमें भी सबसे बड़ी मिस्टेक थी क्योंकि आपके असेसमेंट फॉर लर्निंग में एक आपका यूनिट में आता है एनपीसी, जो कि बोला गया था कि नहीं आएगा बट एग्ज़ाम में दिया गया था, ठीक है। और उसके बाद न्यूमेरिकल पार्ट्स बोले गए थे कि नहीं आएंगे बट आया था, बिकॉज वो तो 1.5 घंटे का था तो उसमें तो चलो पॉसिबिलिटी से दोबारा एग्जाम कंडक्ट कराया गया था क्योंकि बच्चों के यहाँ पे चॉइसेस रखी गई थी कि उनके नंबर यहाँ पे कम ना देखे जाएँ। तो फिलहाल के लिए आप लोग अपने एग्जाम पैटर्न यही लेके चलिए और वही पॉसिबिलिटी कि इस बार वही आपका एग्जाम पैटर्न रहने वाला है। बट अगर मुझे इन्फॉर्मेशन मिल गई मैं ऑन टाइम आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे दूँगी। तो कितने क्वेश्चन आने वाले हैं लॉन्ग में, कितने शॉर्ट में और कितने वेरी शॉर्ट में, चाहे वो फर्स्ट ईयर हो, सेकेंड ईयर हो या फिर आप लोग पूरे के पूरे स्टूडेंट। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। एक दो दिन से पहले ही मैं ऑन टाइम आप लोगों को यहाँ पे सिलेबस का पूरा पैटर्न शेयर ज़रूर करूँगी, इतना श्योर है दोस्तों। क्यों? क्योंकि मुझे इतना कंफर्मेशन मिल जाएगा, अदरवाइज़ आप लोगों के मार्किंग स्कीम इतने ही रहने वाली है। बस आपको नंबर ऑफ़ क्वेश्चन मैं यहाँ पे कंफर्म कर दूँगी, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो बस इतनी ही है, नेक्स्ट वीडियो पे आप लोगों से मिलती हूँ। Thank you for watching.